Good morning everyone, welcome to FUN N LEARN SCHOOL. बच्चों आज हम पढ़ेंगे स्टैंडर्ड फिफ्थ की क्लास में हिंदी में रिवीजन WORKSHEET। हमारा सिलेबस पूरा हो गया है और हम एग्जाम आने वाले थे। एग्जाम की तैयारी के लिए हम आज रिवीजन WORKSHEET पढ़ते हैं। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों इसमें पहला प्रश्न देखो हमारे किस तरीके से आते हैं। सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। नदी के किनारे और घास कैसे थे? ऊँचे और गहरे, ऊँचे और बालू, नीचे और समतल। तो इसका उत्तर है ऊँचे और गहरे। विशन की उम्र थी, तो विशन की उम्र बच्चों दस साल थी। फिर है उजले जैसे धाम का भावार्थ क्या हो है? बादलों वाली धूप, धूप का न होने, खुली धूप का होना। तो बच्चे इसका उत्तर है खुली धूप का होना। फिर है कर्नल दत्ता के फार्म हाउस से लगा बाग किसका था? आम का था, सेब का या संतरे का? तो इसका उत्तर है सेब का। वर्षा से नदी का जल कैसा हो जाता है? अपवित्र, गंदला या अशुद्ध? तो कैसा हो जाता है? गंदला। हुआ हुआ कौन करता है? तो सियार के, सियार करती है, कुत्ता या भालू? तो बच्चों सियार उआ उआ कर कर बोलती है। फिर हम आगे देखते हैं प्रश्न, किसकी फसल तैयार खड़ी थी? हाँ चैप्टर में आया था, गेहूँ की, बाजरे की या मक्का की? तो इसका उत्तर है गेहूँ की। खेतों में दाना चुगने कौन आते थे? कबूतर, तीतर या चिड़िया? तो हमारे चैप्टर में कौन थे? तीतर आते थे। विशन ने घायल तीतर पर क्या डाला? स्वेटर, गंदा कपड़ा या टोकरी? जब उसने घायल स्वेटर देखा तीतर तो क्या किया? उसको अपना स्वेटर डाल दिया था। शुद्ध वर्तनी वाले शब्द को चुनिए, मतलब इसमें कौन सा शब्द एकदम सही है? ये प्रकृति या प्रकृति या प्रकृति? तो बच्चे इसका सही आंसर है प्रकृति। ओके, मुख्यतः गुल्लक में क्या रखा जाता है? आपके पास गुल्लक है, गुल्लक में आप क्या रखते हो? पानी, सिक्के या मिट्टी? तो इसका उत्तर है सिक्के। जल चक्र जैसी बातें किस किताब में बताई जाती है? मतलब जिसके बारे में जल का, नदी का, भूगोल बताया जाता है इसमें अंग्रेजी, गणित या भूगोल? तो इसका उत्तर है भूगोल। बच्चे आप भी जैसे आगे जाओगे तो आपके भी अलग अलग आएगी किताब, उसमें पता चलेगा कि भाई जल चक्र जैसी बातें किसमें बताई जाती है? भूगोल में बताई जाती है। चारों तरफ पानी ही पानी किस मौसम में बहने लगता है? गर्मी में, बरसात में या सर्दी में? तो बरसात में। फिर देखो, जमीन के नीचे छिपे जल के भंडार को क्या कहते हैं? भूजल। किस मौसम में हमारे नल का पानी सूख जाता है? गर्मी में। गर्मी में धूप ज़्यादा पड़ती है इसलिए हमारे नलों का पानी भी सूख जाता है।
अब आगे हम देखते हैं। ये ट्रू फॉल्स मतलब सही कथन के सामने सही और गलत कथन के सामने गलत का निशान लगाइए। जो वाक्य हमको सही लग रहा है उसको सही कर देने का, गलत लग रहा है उसको गलत करने का है। तो देखो पहला, बीसन ने पहली बार में ही घायल तीतर को पकड़ लिया था। नहीं। गोली मार देने की धम, धमकी से डर कर बीसन रुक गया। नहीं। बहुत बहुए थाली और कटोरी रगड़ कर धोती है। हाँ। बीसन घायल तीतर को मारकर खाना चाहता था। नहीं। गर्मियों में मवेशी और अन्य पशु आसानी से नदी पार कर जाते हैं। हाँ, क्योंकि पानी कम होता है। कर्नल साहब ने ने तीतर के पंख फैलाकर पग दिया। कर्नल साहब ने तीतर के पंख फैलाकर टेप लगा दिया था। हाँ, सही है। फिर है, नदी के दूसरे तट पर खजूर और महुए के पेड़ है। नहीं। फिर बच्चों आगे प्रश्न दिया गया है, बिशन की कमीज की क्या है? बिशन की कमीज की एक आस्तीन फट गई थी। यस। छोटे बच्चे ने बीच नदी में जाकर उछल कूद कर रहे थे। हाँ। गुलाब चंद बरामदा साफ कर रहा था। हाँ। नदी के किनारे पतले पेड़ होते हैं। नहीं। नदी आषाढ़ माह में भर जाती है। हाँ। सीढ़ी नुमा खेत पर पहाड़ों पर मिलते हैं। हाँ। नदी की धार टेढ़ी मेढ़ी होती है। यह हमारे चैप्टर में बताया गया था नदी की धार टेढ़ी मेढ़ी होती है। नदी की तलहटी पर भी कीचड़ होता है। नहीं, नदी के किनारे पर कहीं भी कीचड़ नहीं होता है, वो तो पानी से एकदम क्लीन और साफ होता है, बहुत अच्छा होता है। फिर है बच्चों, हमने ये ट्रू फॉल्स पढ़ ली। अभी निम्न शब्दों में से उचित शब्दों का प्रयोग करके रिक्त स्थान भरिए। मतलब खाली जगह दी गई उसमें से हमको शब्द दिए गए, वो शब्द कौन सा शब्द सही है वो वहाँ पर हमको लिखना है। तो देखो ये शब्द हमको वहाँ पर लिखने हैं। शिकारी, मछलियाँ, पृथ्वी, घाटी, गुलाबचंद, बीसन, जलचक्र, नल, ऊंचे पेड़ों, धार, सीने, टोला, क्रॉस और बरसात। ओके, अब देखो बच्चों इसमें पहला प्रश्न है, गोलियों की आवाज़ से पूरी खाली जगह गूंज गई थी। तो हमारे चैप्टर में आया था, गोलियों की आवाज़ से पूरी घाटी गूंज गई थी। बच्चे नदी के तट पर छोटी छोटी खाली जगह पकड़ते क्या? मछलियाँ। नदी की खाली जगह टेढ़ी मेढ़ी होती है, क्या होती है? नदी की धार टेढ़ी मेढ़ी होती है। नदी के तट पर खाली जगह फूले हुए होते हैं, क्या? कोस।
भीषण ने तीतर को खाली जगह से लगा लिया। तो भीषण ने तीतर को, घायल तीतर को देकर क्या अपने सीने से लगा लिया। भूगोल में खाली जगह जैसी बातें होती है तो भूगोल में जलचक्र जैसी बातें होती है। कर्नल दत्ता ने खाली जगह से दवाई छिड़कने वाली लाने का कहा कि गुलाब चंद्र से। पेड़ों की छाँव में ब्राह्मण खाली जगह रहता है तो क्या ब्राह्मणों का टोला रहता है, मतलब उनका पूरा टोला मतलब ग्रुप। फिर है कर्नल दत्ता ने तीतर के खाली जगह का जख्म साफ किया तो तीतर को कहा रहेगा पैरों का जख्म साफ किया। भीषण समझ गया था कि खाली जगह इधर ही आ रहा है, किसको? शिकारी वह मेरे पीछे ही आ रहा है। नदी के किनारे खाली जगह होते हैं तो नदी के किनारे ऊंचे होते हैं। गर्मी के मौसम में हमारे खाली जगह का पानी सूख जाता है, नल का। पानी की बड़ी गुल्लक खाली जगह को कहते हैं, किसको बोलते हैं? पानी की गुल्लक पृथ्वी को। खाली जगह में चारों तरफ पानी ही पानी हो जाता है, किसमें? बरसात के दिनों में, है ना बच्चों? आपने देखा, हमें भी देख, आपने देखा होगा कि अपने घर के आसपास जब बहुत ज़्यादा बारिश आती है तो चारों तरफ पानी ही पानी और कीचड़ ही कीचड़ हो जाता है। खाली जगह की उम्र दस साल है, किसकी? भीषण की उम्र दस साल थी। अपठित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सही उत्तर लिखिए। तो ये हमारे पढ़ा हुआ हमने नहीं है पैराग्राफ, तो हम पढ़ लेते हैं। देखो, बहुत पुरानी बात है। सुंदर गांव में साधु और शैतान से नाम के दो भाई रहा करते थे। साधु सिंह छोटा था, वह खूब मेहनती और ईमानदार व्यक्ति था। वह गांव वालों का आदर किया करता था, इस वजह से गांव वाले उसे खूब प्यार करते थे। जबकि उसका बड़ा भाई शैतान शैतान से बेईमान और दुष्ट व्यक्ति था। शैतान से किसी का आदर नहीं करता था। उन्हें पिता अनाज का धंधा करते थे, उनके पिता अनाज का धंधा करते थे। पिता के देहांत के समय में दोनों छोटे थे और मिलजुल कर रहते थे। वे बड़े हुए तो शैतान जी के मन में बेईमानी आ गई। उसने पिता की दुकान पर लड़कर लड़ झगड़ कर कब्जा कर लिया। ये हमारा पैराग्राफ था। अब इसमें से प्रश्न उत्तर हमको देखना है। साधु सिंह कैसा व्यक्ति था? मेहनती और ईमानदारी। शैतान सिंह कैसा व्यक्ति था? बेईमानी व्यक्ति था। दोस्तों, बेईमानी व्यक्ति था। क्या था? बेईमानी व्यक्ति था। फिर है बच्चों आगे, उनके पिता का क्या नाम था? तो उनके पिता का क्या काम था? सॉरी, तो उनके पिता का क्या काम था? उनके पिता का काम अनाज का धंधा करते थे। बचपन में दोनों भाई कैसे थे, कैसे रहते थे? तो बचपन में दोनों भाई मिलजुल कर रहते थे। शैतान जी ने लड़ झगड़ कर क्या किया? शैतान जी ने लड़ झगड़ कर पिता की दुकान ले ली।
सोच समझ लो, मिलान कीजिए। सोच समझ कर मिलान कीजिए। तो देखो बच्चों, रंग बिरंगी क्या होती है? साड़ी, दो किलो सेब, लंबा लड़का, अधिक लोग, सुहाना आकाश और नीला, सुहाना मौसम होता है, नीला आकाश होता है। अभी हमारे प्रश्न उत्तर, जिनके उत्तर हमको लिखना है, ये हमारे प्रश्न उत्तर हमारे चैप्टर के ही प्रश्न उत्तर है। ओके, तो देखो बच्चों, इसमें पहला प्रश्न मैं देखती हूँ, गर्मियों में नदी में कितना पानी रहता है? हमारे चैप्टर में बताया गया था कि गर्मी के दिनों में पानी घुटने भर का रहता है। सेबों के बाग में किसका छिड़काव हो रहा है? सेब होने लगे, सेब आते हैं जब उसके बाग में दवाओं का छिड़काव होता है। हमारे भी खेती में जब हमारे गेहूँ पक जाते हैं या मिर्च, कुछ भी हम फ्रूट या सब्जियाँ उगाते हैं तो उस पर दवा का छिड़काव किया जाता है। बिशन ने किसको सबक सिखाने की सोची? बिशन ने शिकारियों को सबक सिखाने की सोची। कर्नल दत्ता के घर पर कितने शिकारी आए? कर्नल दत्ता के घर पर दो शिकारी आए। जल चक्र में जल की पूर्ण यात्रा किसके सहारे दिखाई जाती है? जब हमें जल चक्र के बारे में बताया जाता है तो आपने देखा होगा एरो, तीरों के सहारे दिखाई जाती है। फिर आगे, जल चक्र में किसकी मुख्य भूमिका होती है? तो जल चक्र में सूर्य नदियों की मुख्य भूमिका होती है, क्योंकि सूर्य के द्वारा पानी को वाष्पीकरण करके खींचा जाता है और, और वही पानी बरसात के रूप में आता है, नीचे गिरता है, नदियों में भर जाता है। वो नदियों में से उसी प्रकार वो जल चक्र चलता रहता है। बरसात के दिनों में चारों तरफ क्या फैल जाता है? पानी ही पानी। तीतर खेतों में क्या चुगने जाते हैं? दाना। बीसन ने तीतर को किसमें छुपा कर रख दिया? टोकरी में। क्या आएगा बच्चों? टोकरी में। तीतर का क्या टूट गया? एक पंख। कर्नल दत्ता के नौकर का क्या नाम था? फकीर चंद। बच्चे नदी में क्या करते हैं? नहाते हैं, मछलियों को पकड़ते हैं, कूदते हैं, मस्तियाँ करते हैं, एंजॉय करते हैं। सियार कैसी आवाज़ करता है? उआ उआ की। नदी को कवि ने कैसी बताया है? छोटी सी। टोले में कौन से उत्सव की खूब धूम मच मची जाती है? वर्षा उत्सव की। किसका टोला होता है? ब्राह्मणों का टोला होता है।
अब बच्चों ये बड़े प्रश्न, वो हमने छोटे प्रश्न पढ़े, ये बड़े प्रश्न पढ़ते हैं। अब अपने घर के नल के पाइप में मोटर लगवाना दूसरे का हक छीनने के बराबर, लेखक ऐसा क्यों मानता है? बच्चों आपने देखा होगा, अभी तो नहीं है, पर पहले क्या होता था, नल बहुत कम आते थे, वो सभी के नल होते थे, तो सब क्या करते थे, कोई पड़ोसी के किसी का मोटर होती थी तो वो डायरेक्ट नल में लगा दिया जाता था। तो मोटर में नल, नल में लगा देने से पाइप वो पानी, मोटर क्या पूरा पानी खींचती है, तो प्रेशर कम आने पर वो क्या करती है, अपने पड़ोस वाले के नल का पानी भी खींच लेती थी। इसका मतलब क्या होता है, दूसरे का हक, हक छीनना होता है। ये देखो उत्तर देखो, मोटर, मोटर लगवाने वाले का पर्याप्त पानी मिल जाता है, जबकि मोटर नहीं लगाने वाले का पानी नहीं मिल पाता है, स्वतः उनका हक छीनने के बराबर ही हुआ ना। नदी में नहाने के तुम्हारे क्या अनुभव है? बच्चों आपने कभी नदी में नहाए हो? आए हो तो आप अपना अनुभव भी यहाँ पर लिख सकते हो। तो देखो, एक बार जब मैं नानी के घर गया था, मुझे नानी नदी में नहाने का अवसर मिला। नदी में के अथाह पानी में नहाना एक अलग किस्म का सुखद अनुभव अनुभव देता है। पानी से निकलने का कभी मन नहीं करता। मैं तो बहुत देर तक नहाता रहा, जबकि मेरे साथ के सारे बच्चे निकल गए। फिर नाना जी के आने और उनके कई बार कहने पर मैं नदी से बाहर आया। हाँ, कितना मज़ेदार था, है ना बच्चों। तो इसकी जगह आप अपना अनुभव भी लिख सकते हो। फिर ये बड़ी संख्या में इमारतें बनने से बाढ़ और अकाल का खतरा कैसे पैदा होता है? बड़ी संख्या में इमारतें बनने से खाली भूमि कम पड़ती जाती है, ढकी भूमि जल नहीं सोख पाती, जिसे धरती की गुल्लक भर नहीं पाती, इससे गर्मी में अकाल और बरसात में बाढ़ की स्थिति पैदा हो जाती है। भीषण घायल तीतर को क्यों बचाना चाहता था? घायल तीतर को देखकर भीषण का दिल पिघल गया। वह उसको घायल अवस्था में असहाय नहीं छोड़ सकता था, अतः उसने उसे उठा लिया और उचित इलाज करके तीतर को बचा लिया। घायल तीतर को बचाने के लिए उसे किस तरह की परेशानियां हुई? उसने झाड़ियों में गुज गुजर कर बड़ी मुश्किल से घायल तीतर को पकड़ा। शिकारियों से बचने के लिए उसे कंठीले तारों की बाढ़ में से होकर गुजरना पड़ा। उसे घुटने के बल भी चलना पड़ा। बहुत संभल कर चलने पर भी उसके हाथ पांव पर कांटों की बहुत सी खरोच उभर आई। खरोचों से खून भी निकलने लगा। कमीज की एक आस्तीन भी फट गई, जिसके कारण माँ से डांट खानी पड़ सकती है। उसे चिमनी के पीछे छिपना पड़ा। तीतर को बड़ी मुश्किल से एक टोकरी में छिपा सका।
धरती की गुल्लक किन किन साधनों से भरती है? छोटे बड़े तालाब, झील आदि है, वे धरती गुल्लक भरने के काम आते हैं, है ना। फिर निम्नलिखित विषय पर निबंध लिखिए। तो बच्चों हमारे एक निबंध आएगा, मैंने आपको निबंध पढ़ा दिया है। चार पांच निबंध है, उसमें से कोई सा भी एक निबंध आ सकता है। ये बाल दिवस का निबंध है, मैं आपको गाय का भी आ सकता है, मोर का भी, किसी का भी निबंध आ सकता है। तो निबंध आपको इस तरीके से लिखना है। ओके बच्चों, ये हमारे प्रश्न उत्तर थे जो हमने पढ़े, अब इनको देखना और समझना। Okay, bye bye.